बवाल मचने के बाद अब SadhviPragya ठाकुर ने लोकसभा में अपने बयान पर माफी मांग ली है। उन्होंने कहा है कि किसी को ठेस पहुंची हो तो माफी मांगती हूं। उन्होंने आरोप लगाया कि मेरे बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया है। उन्होंने बिना किसी का नाम लिए राहुल गांधी पर निशाना साधा, उन्हें घेरने की कोशिश की। लोकसभा में कहा कि एक सांसद ने मुझे सार्वजनिक तौर पर आतंकवादी कहा, मेरे ऊपर कोई आरोप अभी साबित नहीं हुए हैं। साध्वी के माफी मांगने के बावजूद सदन में जोरदार हंगामा होता रहा। महात्मा गांधी की जय और गोडसे डाउन के नारे भी लगाए गए। प्रज्ञा के बयान से विपक्ष जो है संतुष्ट नजर नहीं आया और इसलिए जमकर हंगामा लोकसभा में देखने को मिला। हालांकि SadhviPragya ठाकुर ने जो माफी मांगी है, माफी मांगने के साथ साथ राहुल गांधी पर निशाना भी साधा है और कहा खुलेआम मुझे एक सांसद को आतंकवादी कहा जाता है, मेरे ऊपर आरोप साबित नहीं हुए, उसके बावजूद अगर इस तरह के बयान सामने आते हैं, इस तरह मेरा अपमान किया जाता है, तो इसके बारे में क्या कहेंगे। जिस तरीके से राहुल गांधी ने ट्वीट किया था, आपको बता दें कि राहुल गांधी ने ट्वीट किया था और आ, कहा था कि एक आतंकी गोडसे और एक आतंकवादी SadhviPragya ठाकुर।
दो सौ बाईस कोई भी सदस्य अध्यक्ष की अनुमति से कोई ऐसा प्रश्न उठा सकेगा सकेगी जिसमें या तो किसी सदस्य के या सभा के या उसकी किसी समिति के विशेषाधिकार का भंग अंतर्ग्रस्त हो। मैं इसके अंतर्गत अपनी कोई बात कहना चाहती हूँ। महोदय, बीते घटनाक्रम में सबसे पहले मैं सदन में मेरे द्वारा की गई किसी भी टिप्पणी से यदि किसी भी प्रकार से किसी को कोई ठेस पहुंची हो तो उसके लिए मैं खेद प्रकट कर क्षमा चाहती हूँ। परंतु मैं यह भी कहना चाहती हूँ, परंतु परंतु सुनिए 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 परंतु मैं परंतु मैं यह भी कहना चाहती हूँ कि संसद में दिए मेरे बयानों को तोड़ मरोड़ कर गलत ढंग से पेश किया गया है।
आप आप डिबेट आप डिबेट मत करिए।
मेरे बयान का संदर्भ कुछ और था जिसे गलत ढंग से इस रूप में प्रस्तुत कर दिया गया। जिस प्रकार से मेरे बयान को तोड़ा मरोड़ा गया है वो निंदनीय है। महात्मा गांधी द्वारा देश के प्रति सेवा कार्य का मैं श्रद्धा और सम्मान करती हूँ। मैं सदन को ध्यान दिलाना चाहती हूँ मैं सदन को ध्यान दिलाना चाहूंगी कि इसी सदन के एक माननीय सदस्य द्वारा मुझे सार्वजनिक तौर पर आतंकवादी कहा गया। मेरे साथ मेरे साथ तत्कालीन सरकार द्वारा रचे गए षड्यंत्रों के बावजूद अदालत में मेरे खिलाफ दो सौ बाईस कोई भी सदस्य अध्यक्ष की अनुमति से कोई ऐसा प्रश्न उठा सकेगा सकेगी जिसमें या तो किसी सदस्य के या सभा के।
लगे ना आपके आपके मेंबरों को बिठाओ।
आप बिठाओ पहले, आप मेंबर को बिठाओ ना पहले, मेंबर को बिठाओ उनको, सदन को ऑर्डर में आने दो फिर बोलो, ऐसे तो नहीं लगता है। आप माने सर प्लीज बैठ जाइए, प्लीज बैठ जाइए, सदन को ऑर्डर में आने दीजिए।
है स्पष्ट रूप से माफी, इस पर चर्चा नहीं करना चाहिए सर।
मैं
सर हमें बोलना है, जो मर्जी हो बोलने को नहीं होगा।
सदस्य
आप जो मर्जी हो बोलने का नहीं होगा।
अनकंडीशनली she has apologized.
Sir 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 sir.
Sir उन्होंने माफी मांगी है, उनका उन एक मिनट उन एक मिनट एक minute no you have to listen to me. आप तो सुन लीजिए, सुन लीजिए पहले।
बोलोगे ना।
तो SadhviPragya ठाकुर ने जिस तरीके से लोकसभा में ही गोडसे के बारे में कहा था, उन्हें एक क्रांतिकारी बताया था, उसके बाद जब फजीहत बढ़ी तो एक्शन लिया गया और एक्शन के नाम पर क्या लिया गया, उन्हें पार्टी से हटाया नहीं गया। bjp ने यही एक्शन उनके ऊपर लिया है कि रक्षा समिति की वो सदस्य थी तो वहां उन्हें हटा दिया गया है, अब वो संसदीय समिति की बैठक में हिस्सा नहीं लेंगी। बस ये एक्शन bjp की तरफ से था।